दोपहर में कभी भी हमारा मन करे हैंड वॉश करने का या फेस वॉश करने का, या कभी बच्चे देर से नहाते हैं, नहाने का मन करे तो उस टाइम पानी बहुत गर्म आता है। गर्मियों में जब गर्म पानी से नहाएं तो मन ही नहीं करेगा नहाने का। तो ये प्रॉब्लम काफ़ी लोग फेस करते हैं। और बच्चा लोग कैसे हो, चलो चलते हैं कुछ नया सा करने। हर घर में सीमेंट की टंकी नहीं होती है। जिनके घर में सीमेंट की टंकी होती है तो दिन भर पानी ठंडा आता है। अब गर्मियों में जिनके यहाँ सीमेंट की टंकी नहीं है उनको ये प्रॉब्लम फेस करनी होती है। जैसे कि दोपहर में कभी भी हमारा मन करे हैंड वॉश करने का या फेस वॉश करने का, या कभी बच्चे देर से नहाते हैं, नहाने का मन करे तो उस टाइम पानी बहुत गर्म आता है। गर्मियों में जब गर्म पानी से नहाएं तो मन ही नहीं करेगा नहाने का। तो ये प्रॉब्लम काफ़ी लोग फेस करते हैं। अब ऐसे में हमारे पास दो तीन ऑप्शन है। या तो टंकी के ऊपर शेड लगा दिया जाए परमानेंट, या तो टंकी के आसपास सीमेंट लगा दी जाए। ये सब नहीं कर सकते तो चलिए एक बढ़िया देसी सा जुगाड़ करते हैं। चलिए वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट जरूर करूंगी कि जब भी आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इसे सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल न जाएं। अब desi jugaad के लिए हमें चाहिए क्या, ये कुछ छोटे से सामान है जो आराम से आपको मिल जाएंगे। यहाँ मैंने लिया है थर्माकोल की शीट्स। अब इस टंकी को सूरज की तपन से बचाने के लिए हमें करना क्या होगा, इस थर्माकोल की शीट को हल्का सा फोल्ड करते हुए गोलाई में इस चारों तरफ टेप लगाते जाना है और शीट्स लगा लगा के टेप लगाते जाना है, जैसे ये मैं कर रही हूँ। तो यहाँ पर देखिए, ये जो टंकी है मेरी, तो ये कॉर्नर साइड पर है छत पे, तो ये पूरी तरफ से कैमरा नहीं जा सकता उसको शूट करने के लिए। तो आप जिस तरीके से मैंने फ्रंट में ये थर्माकोल की शीट लगाई है, उसी तरीके से मैंने चारों तरफ थर्माकोल की शीट लगाई है। जो थर्माकोल की शीट है उसे भी ना बहुत मोटा मत लीजिए, ज़्यादा मोटा लेंगे ना तो बार बार टूट जाएगा। इस तरीके से जो मैं रोल करके लगाती जा रही हूँ ना, हल्का सा राउंड करके, वो नहीं लग पाएगा। अब यहाँ देखिए, हमने थर्माकोल तो लगा दिया, लेकिन इससे भी काम अपना पूरा नहीं होगा। हमें क्या करना होगा, जो जूट का कपड़ा होता है जिसे हम टाट बोरी का कपड़ा कहते हैं, अगर आपके पास चावल के पुराने कट्टे वगैरह पड़े उन्हें भी आप लगा सकते हैं, नहीं तो एक आराम से जूट का कपड़ा मिल जाता है, उसे आप पूरा इसके ऊपर कवर कर दीजिए। ये लीजिए, आपकी टंकी को काफ़ी राहत मिल गई। अब यहाँ पर हमने टाट तो लगा दिया है, जो बोरी का कपड़ा लगा दिया है, लेकिन ये उड़ ना जाए हवा में, तो इसे हमें धागे से, जो वायर होती है ना प्लास्टिक की, उसे हमें कस के बांध देना है, जिससे इसी पर ही फिक्स बना रहे। और एक मैंने और जुगाड़ की है, यहाँ पर मेरे पास एक शीट पड़ी थी बेकार सी, उस पर मैंने थर्माकोल लगा दिया है। अब इसके ऊपर भी टाट लगा देती हूँ और ये ढक्कन के तौर पर टंकी के ऊपर रखा रहेगा। अब टंकी को हमने कवर कर दिया, टंकी का जो ढक्कन बनाया है उस पर भी यदि थोड़ा सा वजन रख देंगे तो वो हिलेगा नहीं, हवा में उड़ नहीं जाएगा, तो इस टंकी को अच्छे से सपोर्ट मिलेगा और टंकी में जो पानी रखा है वो बिल्कुल गर्म नहीं होगा। अब इतना सब होने के बाद भी आप जब भी सुबह आपको टाइम मिले तो थोड़ा सा इसके ऊपर पानी डाल देंगे ना, तो पानी डालने से सारा दिन ये टंकी का पानी जो है वो पूरा ठंडा मिलेगा। मतलब अब जो उबलता हुआ पानी आता था ना, वो बिल्कुल भी नहीं आएगा। एक और बात, कुछ सेकंड के लिए हो सकता है गर्म पानी आए, क्योंकि जो पाइप की गर्मी होती है वो तो रहेगी, लेकिन जैसे ही कुछ सेकंड हो जाएंगे पानी आना शुरू हो जाएगा, बस वो पानी ठंडा होगा। अब आपको पानी से नहाने का मन करेगा, फेस वॉश करने से मन करेगा और सब कुछ कर सकते हैं अब आप। तो कैसा लगा ये desi jugaad मुझे ज़रूर बताइए। video पसंद आए लाइक ज़रूर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, हर किसी को इसकी ज़रूरत होगी। अगर आप इस चैनल पर बच्चों नए आए हो, सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल न जाएं।